बॉलीवुड में आज कई ऐसी एक्ट्रेसेस हैं जो बोल्ड Photoshoot या अपनी फिल्मों में या सीरीज में बोल्ड सीन्स देने के लिए तैयार हो जाती है। लेकिन एक टाइम ऐसा था जब ये बोल्ड सीन्स करने का चलन नहीं था, लेकिन उस दौरान कुछ एक्ट्रेसेस ने टॉपलेस शूट्स करवाकर सुर्खियां बना दी थी। उसी में से एक थी 90s की पसंद की जाने वाली टॉप एक्ट्रेस mamta Kulkarni. Mamta Kulkarni ने अपने टाइम में एक ऐसा Photoshoot करवाया था जिससे पूरी बॉलीवुड इंडस्ट्री में ममता के चर्चे होने लगे। और आज कब क्यों और कैसे में मैं आपको mamta Kulkarni के उसी टॉपलेस Photoshoot के बारे में बताऊंगी। ये बात तब की है जब mamta Kulkarni इंडस्ट्री में नई नई आई थी। तिरंगा में एक छोटा सा किरदार किया था और उसके बाद आशिक आवारा फिल्म उनकी काफी हिट हो गई थी। इसी दौरान स्टारडस्ट नाम की मैगजीन जो है वो एक नया चेहरा तलाश रही थी। उन्हें अपनी मैगजीन के लिए एक ऐसी एक्ट्रेस की जरूरत थी जो टॉपलेस Photoshoot करवाने के लिए तैयार हो जाए। उस दौरान स्टारडस्ट ने काफ़ी नई एक्ट्रेसेस से इस Photoshoot करवाने का ऑफर दिया था, लेकिन सभी ने इस ऑफर को रिजेक्ट कर दिया। चलन नहीं था, उन्हें पता था कि कंट्रोवर्सी खड़ी हो जाएगी। लेकिन mamta Kulkarni कुछ अलग थी। यही कारण है कि स्टारडस्ट वाले जब mamta Kulkarni के पास ये ऑफर लेकर पहुंचे तो mamta Kulkarni ने उनसे सोचने के लिए थोड़ा वक्त मांगा। उनका मानना था कि अगर इस तरह का Photoshoot चल गया तो तो ममता बॉलीवुड में स्टैब्लिश हो जाएगी, लेकिन अगर नहीं चला तो इंडस्ट्री वाले और ममता के पेरेंट्स दोनों ही उन्हें इस फिल्म इंडस्ट्री से बाहर फेंक देंगे। कुछ दिनों का समय लेने के बाद ममता ने फाइनली मैगजीन वालों को कॉल किया और अपनी हामी भर दी, लेकिन साथ में एक शर्त रखी कि पहले पिक्चर्स मुझे दिखाए जाएंगे, मैं अप्रूव करूंगी तो ही वो पिक्चर्स छपेंगे, नहीं तो उस टाइम तक भी मैं ये डील कैंसिल कर सकती हूँ। मैगजीन ने उनकी इस शर्त को भी माना। इसके बाद mamta Kulkarni ने कॉन्फिडेंटली अपना वो न्यूड Photoshoot करवाया। फाइनली mamta Kulkarni को वो पिक्चर्स दिखाई गई, उन्हें वो पिक्चर्स पसंद आई, उन्होंने वो पिक्चर्स मैगजीन के कवर के लिए अप्रूव कर दी और मैगजीन के नेक्स्ट एडिशन में ममता ने टॉपलेस Photoshoot से तहलका मचा दिया। इंडस्ट्री में इस किताब के काफ़ी चर्चे हुए। इनफैक्ट जहां इंडस्ट्री वालों ने ममता की इस बोल्डनेस की तारीफ की, वहीं कुछ संगठन ममता के खिलाफ प्रोटेस्ट भी करने आए। ममता के फोटोज जलाए गए, मैगजीन के कवर को जलाया गया, ममता पर जुर्माना भी लगाया गया, कुछ केसेस भी उनके ऊपर चले, लेकिन पब्लिसिटी बहुत मिल गई। इतनी कि जिस वक्त mamta Kulkarni पर इतने सारे सवाल उठ रहे थे तब बॉलीवुड के बड़े-बड़े एक्टर्स ममता के सपोर्ट में आए थे, जिसमें शाहरुख, सलमान का नाम शामिल है। हालांकि इस बोल्ड Photoshoot से ममता को जो उम्मीद थी वैसा ही हुआ, उनकी पब्लिसिटी हो गई, टॉप की वो एक्ट्रेस बन गई, बड़े-बड़े फिल्म मेकर्स ने उन्हें अप्रोच किया। साथ ही उस मैगजीन की भी सेल इतनी बढ़ी कि इस मैगजीन का वो ममता वाला जो एडिशन था वो ब्लैक में बिका था। इस टॉप Photoshoot ने Mamta Kulkarni को बॉलीवुड इंडस्ट्री में एस्टैब्लिश एक्ट्रेस तो बना दिया था, लेकिन उनकी ये सक्सेस ज़्यादा टाइम नहीं चली। कुछ समय बाद वो अंडरवर्ल्ड के साथ रिश्तों को लेकर सुर्खियों में रही। बाद में एक ड्रग पैडलर विकी गोस्वामी के साथ उनका रिलेशनशिप हुआ, जिसके साथ वो दुबई चली गई। फिलहाल ममता विकी गोस्वामी केन्या में है और ममता पर ड्रग्स के कई मामले चल रहे हैं। मुंबई में उनकी प्रॉपर्टी सील कर दी गई है। ममता बॉम्बे हाई कोर्ट से रिक्वेस्ट कर रही है कि उनके ऊपर सारे ड्रग्स के केसेस जो हैं वो हटा दिए जाएं, क्योंकि वो अब एक योगिनी बन गई है, वो स्पिरिचुअल वे पर चली गई है और जब तक ऐसा नहीं होगा, जब तक उनके ऊपर से ये सारे इल्ज़ाम नहीं हटेंगे, तब तक ममता इंडिया भी नहीं आ सकती।